हाँ हेलो दोस्तों, Rajwant Singh mohali आपके अपने यूट्यूब चैनल Property Gurukul में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज का जो टॉपिक है वो real estate के ऊपर ही है। इसमें ये हमारे पास एक इमेज आई थी पिछले साल लॉकडाउन के दिनों में कि ये इस तरीके की एक प्रॉपर्टी है और तीन पार्टनर थे ये इकट्ठे। तो ये तीन पार्टनरों ने आपस में पार्टनरशिप ख़त्म करने के बाद इस प्रॉपर्टी को बांटना है, इक्वली बांटना है, तो कैसे बांटा जाए। तो पिछले साल मैंने ये सॉल्व करके दिखाया था इसको। तो अभी फिर मेरे दिमाग में आया परसों बैठे बैठे कि ये थोड़ा सा टिपिकल जैसे काम है, क्यों ना इसको आपके साथ भी मैं शेयर करूं, जो मेरे यूट्यूब के व्यूअर्स हैं और मेरे जो मेरे को रेगुलरली देख रहे हैं, तो क्यों ना उनके साथ शेयर किया जाए। ये थोड़ा टेक्निकल चीज़ है, division of a triangle into three partners equally करना हमने। सबसे पहले तो ये देखना दोस्तों, ये जो इमेज है, जो ये फोटो बनी हुई है, ये है ट्राइंगल की फ़ोटो है। ट्राइंगल का मतलब एक जो इसकी भुजा है 270 फीट है और दूसरी 100 फीट है, और ये 90 डिग्री में है। मैंने स्पेशल मेंशन किया है इसमें 90 डिग्री में ही है। और यदि इसका हमने एरिया निकालना हो तो हमें फिर फार्मूला लगाना पड़ता है, जो ट्राइंगल का एरिया कैलकुलेट करने के लिए टोटल एरिया निकालते हैं, base into height divided by two. अब ये 270 है और ये 100 है, 270 को 100 से मल्टीप्लाई किया और 2 से डिवाइड किया, साढ़े तेरह हज़ार स्क्वायर फीट आ गया इस पूरे डायग्राम का एरिया। और हमने तीन हिस्सों में बांट रहे हैं, मैंने डिवाइडेड बाई तीन कर दिया, मतलब एक एक बंदे के पास पैंतालीस सौ स्क्वायर फीट आएगा। तो पैंतालीस सौ स्क्वायर फीट आने के लिए हमने मैंने ये जो तीन इसमें वो करी है, कैलकुलेशन करी है। तो सबसे पहले हमने एक सौ छप्पन फीट लिया और ऊपर को 58 फीट लिया। यदि हम एक सौ छप्पन को 58 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो और डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो इसका जो एरिया है तकरीबन पैंतालीस सौ चौबीस स्क्वायर फीट निकलता है, पैंतालीस सौ चौबीस चौबीस स्क्वायर फीट। तो इसका ये एरिया ऐसे ऐसे तरह कैलकुलेट हो गया। और ये दूसरा जो पार्टनर है इसके लिए हमने ये करा कि ये एक सौ छप्पन के बाद चौंसठ फुट लिया, चौंसठ फुट को ये 58 फीट आएगी एक बाही, और दूसरी बाही है जो इसकी 81 फीट आएगी। तो हमने पहले ये ए बी सी डी इसका एरिया निकाल लिया हमने, अट्ठावन इंटू चौंसठ, अट्ठावन इंटू चौंसठ का हमारा एरिया आया सैंतीस सौ बारह फीट स्क्वायर फीट। और ये जो तेईस फीट है, तेईस और ये चौंसठ है, ये एक फिर ट्रायंगल बन गई। तेईस को चौंसठ से मल्टीप्लाई करके दो से डिवाइड करा, फिर हमारे पास सात सौ छत्तीस स्क्वायर फीट आता है। तो आठ चार ये चौतालीस सौ अड़तालीस स्क्वायर फीट एरिया हमारे पास आ गया। अब ये तीसरी डायग्राम रहेगी। तीसरी डायग्राम में जो है ये हमने 50 फीट लिया क्योंकि 270 से बाहर नहीं जा सकते हम। ये चौंसठ प्लस पचास प्लस एक सौ छप्पन ये दो सौ सत्तर हो गया। ये 50 फुट लिया, 50 के बाद ये इधर 100 फीट है, और जो एक बाई है इसकी हमने 81 लेनी पड़ी हमें, 81 लेके हमने 50 इंटू एट्टी वन, ये तकरीबन हमारा हो गया चार हज़ार पचास स्क्वायर फीट, चार हज़ार पचास स्क्वायर फीट हो गया इसका, इक्यासी इंटू पचास का। और ये जो एक हमारे पास फिर बच के ट्राइंगल बच गया, ये उन्नीस फुट बेस है इसका, और ये जो पचपन फुट फिफ्टी फुट ये है इसका हाइट है। तो फिर base into height divided by two ये हमने करा, इसका हमारे पास आया चार सौ पचहत्तर फीट, चार सौ पचहत्तर फुट आ गया। तो चार सौ पचहत्तर का आ गया ये पैंतालीस सौ पच्चीस। अब ये तीनों हिस्सों में बांटी जा चुकी है प्रॉपर्टी। एक के पास पैंतालीस सौ पच्चीस स्क्वायर फीट आएगा, एक के पास चौतालीस सौ अड़तालीस स्क्वायर फीट आएगा, एक के पास पैंतालीस सौ चौबीस स्क्वायर फीट आएगा। अब आप कहोगे कि बिल्कुल अप टू मार्क नहीं है, अप टू मार्क ये जा नहीं सकती क्योंकि इसमें राइट एंगल कहीं भी नहीं है। ये कहीं ना कहीं दूसरे बंदे को समझौता करना पड़ेगा। जैसे ये प्रॉपर्टी है, ये ज़्यादा प्राइम है, इसमें चौंसठ फुट का फ्रंट है और तकरीबन ये एक मतलब अच्छी प्रॉपर्टी है, इसमें मतलब ज़्यादा वेस्टेज नहीं है। आप सीधी भी दुकानें वगैरह जो बंदा निकालना चाहे तो निकाल सकते हैं। तो ये इसलिए इसको चौंसठ फुट फ्रंट आया और ये थोड़ी सी जगह इसको कम मिली, बावन फुट कम मिली। और इनको थोड़ा सा ये कोना त्रिकोण है इनकी, ये त्रिकोण ये करेगी ख़राब हो जाएगी, इसलिए इनको चौबीस फुट फालतू दे दी। और ये जो इसमें भी त्रिकोण थी, त्रिकोण की वजह से इसको पच्चीस फुट फालतू मिल गई। तो झगड़ा निपटाने के लिए ये थोड़ा सा इनको एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। मेरे हिसाब से ये इनका बेस्ट सोल्यूशन रहा और बेस्ट सोल्यूशन होने के साथ साथ ये इनमें अभी कोई मतलब वो नहीं है, दुश्मनी नहीं है या कभी कोई आपस में उसमें वैर विरोध नहीं है और ये सारे के सारे सेटिस्फाइड हो गए हैं। आप इससे भी कोई अच्छा कोई आपके पास फार्मूला हो मतलब इस तरीके का झगड़ा निपटाने का, तो आप उसको भी अप्लाई कर सकते हो। मेरा मतलब सिर्फ ये था कि यदि ऐसी टेक्निकल बात आपके सामने आ जाए तो आप घबराएं नहीं, इस सारी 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 की सारी चीज़ का हल निकल जाता है। तो ये भी यह हल निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप इस तरीके के जब आपके पास कॉन्फिडेंस आता है तो आप ये जो मैटर है इनको सॉल्व करने में मिनट लगा लेते हो। तो ये मैंने ये पहले हम यहाँ पर एक सौ छप्पन की बजाय हम एक सौ पचास फीट बाई साठ फीट ले रहे थे कि पैंतालीस सौ फुट सीधा आ जाएगा, लेकिन हमने देखा कि एक सौ पचास फीट पे जो ये बाही है ये साठ फीट आ ही नहीं सकती। क्यों? ये जो हमारी ये दस सौ फुट ऊपर को जाना है और दो सौ सत्तर फुट नीचे को आना है, तो इसका मतलब ये हो गया कि हम एक फुट के साथ दो पॉइंट सत्तर सत्ताईस फुट आगे नीचे जा रहे हैं हमने, तो ये मतलब हमने नीचे जाना ही जाना है इसकी। तो इस तरीके से हम आगे बढ़ते गए। इस तरीके ये हमारे पास जो एक सौ पचास को साठ से मल्टीप्लाई करने वाला फार्मूला इसमें नहीं लगा। क्यों? ये, ये यहाँ तक आगे पूरा बनता ही साठ फुट बनता ही नहीं है, एक सौ पचास में तो और भी कम हो जाएगा ये। तो इसलिए ये जो फार्मूला अलग लगाना पड़ा। तो ये बहुत सिंपल मेथड के हिसाब से हमने निकाल लिया। जब मैं मेरे को इसमें थोड़ा डाउट था तो मैंने अपने दोस्तों के साथ, मैथ टीचरों के साथ सलाह करी, मतलब उनके उनसे सलाह ली कि ये क्या ठीक है। तो जब मेरे को बिल्कुल ठीक लगा, मैं बिल्कुल मैं आ, असलियत के पास पहुंच गया तो आपके साथ वीडियो में शेयर कर रहा हूं। सो दोस्तों आज का ये टॉपिक है ये इतना ही है। उम्मीद है आपको ये समझ आ जाएगा, चाहे ये टेक्निकल चीज़ है लेकिन ऐसी बात नहीं है कि आपको समझ ना आए। और जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा लो और वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर कर देना। कोई आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में, और आप किसी अलग तरह की वीडियो चाहते हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, हमें बता सकते हो। मैं सारे के सारे कमेंट पढ़ता हूँ और हर जो कमेंट ज़रूरी होता है उनका मैं जवाब देने की कोशिश भी करता हूँ। फिर भी कोई दोस्त रह जाता है तो कोई बात नहीं, मैं अगली वीडियो में को-, कोई मतलब कोशिश करेंगे आपकी कोई ये शिकायत ना रहे। सो दोस्तों आप अपना ध्यान रखें, पढ़ते जाओ आगे बढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ आगे बढ़ते जाओ। मैं जल्द एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने फिर रूबरू रूबरू होऊंगा। तब तक आप अपना ध्यान रखें। Thank you very much.